सो हेलो एंड welcome दोस्तों, Technical Salman चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो फाइनली दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Vivo V29 Pro phone के in display fingerprint lock के बारे में। अगर आप लोग अपने वीवो के V29 Pro phone में in display fingerprint lock enable करना चाहते हो तो फाइनली इस वीडियो में मैं आप लोग को इसी के बारे में बताने वाला हूं। उसके साथ में हम बात करेंगे फेस लॉक कैसे लगाना है एंड आप लोग उसके साथ in display fingerprint lock लगाने के बाद उसके साथ आप लोग fingerprint animation कैसे अप्लाई कर सकते हो एंड पैटर्न लॉक कैसे लगाते हैं, सब कुछ मैं आप लोग को इस वीडियो में क्लियर डिटेल में बताने वाला हूं। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो चलते हैं वीडियो को शुरू कर लेते हैं। इससे पहले हमारे वीडियो को लाइक कर लेना एंड इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप लोग फॉलो कर लेना। अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो इंस्टाग्राम पे कमेंट करके हमसे बात कर सकते हो, मैं तुरंत रिप्लाई देता हूं। तो फाइनली चलते हैं अपने फोन के स्क्रीन पर और आप लोग को चलकर बता देते हैं।
Welcome to my YouTube channel Technical Salman.
तो फाइनली दोस्तों साइड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाएगा। अब जैसे कि मेरे पास वीवो का V29 Pro phone है एंड इसमें हम fingerprint लॉक लगाने जाएंगे तो कैसे लगाना है मैं आप लोग को चल के बता देता हूं। जैसे कि मेरे फोन में कोई भी अभी fingerprint लॉक नहीं लगा है, आप लोग देख सकते हो मैंने लॉक अनलॉक किया, अनलॉक हो चुका है, कोई भी fingerprint लॉक नहीं लगा है। अब दोस्तों यहां पर fingerprint लॉक लगाने के लिए आप लोग को सेटिंग के ऊपर आना है, सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है एंड यहां पर आप लोग को इस तरीके का इंटरफेस मिल जाएगा। आप लोग देखोगे तो यहां पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस मिल जाता है। अब क्या करना है, आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। जैसे नीचे आओगे तो आपके फोन में एक ऑप्शन मिल जाता है सिक्योरिटी का, जो कि सिक्योरिटी का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे एंड उसके बाद आपके पास इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो जहां पर आप लोग देखोगे तो एक ऑप्शन मिल जाता है स्क्रीन लॉक एंड उसके बाद fingerprint lock and face lock का ऑप्शन मिल जाता है। तो पहले आप लोग को पैटर्न लॉक को इनेबल करना पड़ेगा। अगर आप लोग को fingerprint लॉक लगाना है तो आपको पैटर्न लॉक को इनेबल करना पड़ेगा। यहां पर आ जाना है, आप लोग इनमें से कोई भी पासवर्ड लगा सकते हो। एक पैटर्न लॉक है, एक पिन है, एक अपने नाम का भी आप लोग लगा सकते हो पासवर्ड, जैसे कि अपना नाम लिखकर भी पासवर्ड लगा सकते हो। तो मैं यहाँ पर पैटर्न लॉक लगाऊंगा, इस तरीके से पैटर्न लॉक हम लगा लेते हैं। फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे एंड दोबारा से करेंगे एंड उसके बाद हम यहाँ पर इस तरीके का पैटर्न लॉक होगा, जैसे कि आप लोग को दिखाई दे रहा होगा, इस तरीके का पैटर्न लॉक होगा। तो फाइनली इस तरीके से आप लोग को क्लिक करके एंड यहां पर आप लोग का पैटर्न लॉक लग जाएगा। अब इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा आपके पास। यहां पर show all notification content and show notification only and यहां पर आप लोग किसी में से एक चूज कर लेना। तो मैं यहां पर don't not show notification आठ आल पे क्लिक करके एंड सेट कर लेता हूं। एंड उसके बाद हमारा यहां पर fingerprint का ऑप्शन आ जाएगा। fingerprint वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है एंड इस तरीके का पैटर्न मांगेगा, आप लोग को दिखाई दे रहा होगा इस तरीके का पैटर्न मांगेगा। तो आपको वही पैटर्न डाल लेना है जो आपने स्क्रीन लॉक पर लगा रखा है। तो यहां पर इस तरीके से पैटर्न को डालने के बाद आपका fingerprint का ऑप्शन इस तरीके का आ जाएगा। अब यहां पर आपको इस तरीके से स्टार्ट पे क्लिक करना है एंड स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद fingerprint का ऑप्शन आएगा एंड यहां पर आपको क्लिक करना है इस तरीके से एंड फिर से क्लिक करना है एंड हटाना है, लगाना है और हटाना है, लगाना है और हटाना है। इस तरीके से आप लोग को जब तक कंप्लीट ना हो जाता है तब तक आप लोग को लगाकर एंड हटा लेना है। मैं दिखा देता हूं आप लोगों को।
तो इस तरीके से आप लोग को लगाकर हटा लेना है। जब तक ये आपका कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक आप लोग को इस तरीके से लगाना है एंड हटाना है, देख सकते हो। अब जैसे कंप्लीट हो जाएगा आपके पास एक डन करने का ऑप्शन आ जाएगा और डन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है एंड आपका fingerprint Lock लग जाएगा। इस तरीके से आप लोग fingerprint Lock लगा सकते हो वीवो के V29 Pro phone में। एंड उसके बाद आप अगर आप लोग को fingerprint Lock लगाने के बाद एक ऑप्शन और ऑन करना पड़ता है, जैसे कि प्राइवेसी एंड एप्स वाला, इसे ऑन करके एंड आपको पासवर्ड डाल लेना है। जो पासवर्ड आपने स्क्रीन पर लगाया था वही पासवर्ड डालने के बाद ये आपका इनेबल हो जाता है। उसके बाद दोस्तों अगर आपको फेस लॉक लगाना है तो फेस लॉक के लिए आप लोग को यहाँ पर क्लिक कर लेना फेस लॉक पे एंड इस तरीके से पासवर्ड आपके पास मांगेगा एंड पासवर्ड आप लोग देख सकते हो एंड पासवर्ड को आपको डाल लेना है स्क्रीन वाला एंड उसके बाद आपको क्या करना है, यहां पर स्टार्ट पे क्लिक करना है एंड आपको अपना फेस लॉक लगा लेना है। इस तरीके से फेस लॉक कंप्लीट हो जाएगा। इस तरीके से आपका फेस लॉक कंप्लीट हो जाएगा एंड आपको ओके पे क्लिक करके एंड फिर से आपको प्राइवेसी एंड ऐप्स वाला ऑप्शन को ऑन करके एंड पासवर्ड डाल लेना है एंड ये भी आपका इनेबल हो जाता है। इससे इनेबल करने से क्या होता है कि अगर आपने किसी भी ऐप को लॉक किया एंड तो उसे आप लोग fingerprint से भी अनलॉक कर सकते हो, फेस लॉक से भी अनलॉक कर सकते हो। फाइनली ऐप लॉक के बारे में वीडियो आने वाली है, फाइनली आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। तो यहां पर मैंने आप लोग को face lock and fingerprint lock कैसे लगाना है मैंने इस वीडियो में आप लोग को बता दिया। अगर अब यहां पर हम जाते हैं फोन को लॉक करते हैं तो यहां पर फोन लॉक हो चुका है एंड इसे हम fingerprint से अनलॉक करते हैं तो अनलॉक हो जाता है। तो फाइनली इस तरीके से आप लोग लगा सकते हो। अगर इसमें आप लोग को fingerprint animation लगाना है तो आपको आ जाना है यहां पर डायनेमिक इफेक्ट वाला ऑप्शन मिलेगा, डायनेमिक इफेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आ जाना है एंड उसके बाद आपको मिल जाता है यहाँ पर fingerprint animation. तो यहाँ से आप लोग कोई भी fingerprint animation अटैच कर सकते हो, इनमें आप लोग को यही मिल जाते हैं। तो इनमें से कोई भी fingerprint animation अप्लाई करके यूज कर सकते हो एंड उसके बाद आपको आइकन्स मिलते हैं fingerprint का, इनमें से आइकन्स भी आप लोग लगा सकते हो। तो जो भी आइकन्स आपको बेटर लगता है, मेरे को अच्छा ये लगता है तो मैं यही यूज करता हूँ और आप लोग यूज कर सकते हो। तो फाइनली जैसे आप अपने फोन को लॉक करोगे एंड fingerprint आ जाएगा यहाँ पर देख सकते हो एंड इसे अनलॉक करोगे तो इस तरीके का एनिमेशन आ जाएगा। तो फाइनली आप लोग जाकर अपने वीवो के V29 phone में, 9 प्रो फोन में आप लोग fingerprint animation को लगा सकते हो एंड fingerprint Lock कैसे लगाना है मैंने इस वीडियो में आप लोग को समझा दिया है, फेस लॉक के बारे में भी एंड fingerprint Lock के बारे में भी। तो फाइनली आप लोग को समझ में आ ही गया होगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। आज अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के एंड प्रेस कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, बाबा दोस्तों।